मैं शुक्रा गुजार हूं कि नरेंदर मोडी जैसा नेता हमको मिला मानिने परधान मंतरी शीर नरेंदर मोडी जी के नेतरत में जिस तरह से देश आगे बढ़ रहा है हम सबको भी यह चाहिए कि उन्होंने जो कहा है कि सबका साथ सबका विकास और सबका प्रियास उसी को लेकर हमें कितना सोना कम करें एक भारत सेष्ट भारत इसी संदेश को लेकर के हम सभी लोग यहां पर आये हैं जो आदेशनिय प्रधान मंत्री मोदी जी का सपना है सरवे भवन्तु शुखना सरवे संतु निरामया की संस्किती है उसी संदेश को लेकर के हम सभी लोग यहां पर आये हैं जो भारतिय संविधान है और जो भारतिय संस्कृति है वो विविद्धा में एकता है यदि भारत के संविधान और संस्कृति के हिसाब से विविद्धा में एकता है तो भारत संदर है नई संसद में आकर के परधान मंत्री जी से मिलना बहुत ही खुशी की बात है हमारे Honorable Prime Minister श्री नरेंदर मोदी सहाब के साथ जो लम्हे मिले और उन्होंने जो देश को तरक्की करने के लिए एक सपना बुना है और उसके प्रती तमाम देशवासियों को एक साथ एक सो चालिस करोर देशवासियों को एक साथ लेके चलने की जो बात है पूरी दुनिया हमारे भारत देश की तरफ देख रही है ऐसी स्ट्रॉंग लिडरिशिप के साथ जहां भी जाये जिस संथ भी जाये हमारे देश की कामियाबी तरक्की का हिस्सा बने ये दुआएं हैं अजमे दर्गा शरीफ से आज देश के चुने हुए संसत और संसत में भी देश की नेतरत करने हैं तो उनका साथ मिलना और वर्तलब करना अपने आप में एक सर्वूच है अगने मोदी जी से भेट हुआ और एक नया संदेश है भारत में एक जूठो कर सभी धर्म सभी संप्रदाय नए भारत का निर्मान करने में लगे हैं उसे में साथू संतो का जो सहयोग है उनका भी जो संदेश है वो यही है आओ मिलकर चलें और इस भारत को उन्नत भारत बनाया